नमस्कार, मैं हूं अंकित कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं kisan tak. मेरे हाथ में जो सब्जी देख रहे हैं नाम है जुकिनी। इसके फायदे काफ़ी हैं, हृदय से लेके आँख, कोलेस्ट्रॉल, रक्तचाप, तमाम तरह के जो कई जो बीमारियां हैं उनके उनमें ये सब्जी एक रामबाण के तौर पे काम करता है। अगर इसकी सब्जी खाया जाए तो कई रोगों से आपको छुटकारा मिल सकता है। लेकिन इसकी खेती कैसे की जाती है, इसके कितने खेती से कितने फ़ायदे हो सकते हैं, क्या-क्या इस खेती के दौरान ज़रूरत होगी, ये सब कुछ आज हम बताएंगे। और इसके लिए हमारे साथ एक प्रगतिशील किसान हैं, सुजान जी हैं और काफ़ी युवा हैं और अपने खेती में नए-नए प्रयोग के लिए जाने जाते हैं। मल्चिंग विधि से इन्होंने ये पौधा, पेड़ देख लीजिए, पौधा देख लीजिए, पहले जुकनी का फसल देख लीजिए, और ये फसल लगा हुआ है और ये मल्चिंग विधि से इन्होंने किया हुआ है। सुजान भाई, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए दोस्त, क्या है ये?
जी जी नमस्कार। जी ये ये जुकनी है और जो है कि इस ये बहुत ही रोगों में फ़ायदेमंद होता है और जो है कि इसका खेती दो सीज़न में किया जाता है।
हम्म, जुकनी, हम्म, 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 अच्छा।
और एक जो है कि आप नवंबर सॉरी इसको सितंबर से नवंबर के बीच में कर सकते हैं और उसके बाद जनवरी से लेकर मार्च, अप्रैल, मई तक सब्ज़ी का इसका खेती कर सकते हैं।
हम्म, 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 दबा दीजिए।
क्योंकि थोड़ा इसको सर्दी भी ज़्यादा होती है तो नहीं हो पाता है और गर्मी भी ज़्यादा होती है तो नहीं नहीं हो पाता है।
हम्म, हम्म, तो कितना तापमान इसके लिए रहना चाहिए?
इसके लिए टपरा तापमान आपको
हम्म, हम्म, कित, कितना रहना चाहिए तापमान?
इसका तापमान जो है कि आपको पंद्रह डिग्री से लेकर तीस डिग्री के बीच में रहना चाहिए।
ज, हम्म,
अगर अगर पंद्रह डिग्री से नीचे तापमान होता है तब भी इसका फ़सल ख़राब हो जाता है और तीस डिग्री से ऊपर होता है तापमान तब भी
हम्म, अच्छा, खराब होता है। अच्छा, इसका जो रूप दिख रहा है, आकार दिख रहा है, कुछ क, वो कोहड़ा के जैसे कद, कद्दू।
हाँ ख़राब होता है। हाँ जी जी जी। जी जी। तो ये जो है कि वैज्ञानिकों ने जो भी इसको बनाया है तो जो हमारा कोहड़ा होता है और लौका, दोनों के बीजों को क्रॉस करके एक नई वेराइटीज़ का निर्माण किया गया हाइब्रिड का, जो कि इसका नाम जुकनी रखा गया है और इस बहुत ही रोगों में फ़ायदेमंद होता है।
हम्म, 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 हाँ, हाइब्रिड टाइप का, हाइब्रिड टाइप, हम्म, हम्म, हम्म,
इसको खेती करने के लिए कुछ सावधानियाँ बरतनी पड़ती है, क्योंकि जनरली खेती जैसे हर चीज़ का हो पाता है वैसे नहीं हो पाता है, क्योंकि जब भी इसकी खेती होती है बेड पर ही होती है, मल्चिंग विधि से होती है।
जैसे में, हम्म,
इसके जड़ तक पानी नहीं जाना चाहिए, अगर जड़ तक पानी जाएगा तो इसका पौधा ख़राब हो जाता है।
हम्म, जड़ तक पानी नहीं चाहिए है, बेड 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 करके मल्चिंग विधि और बेड के तकनीक से ही कर, बस बाहर आस, आस पास नमी रहना चाहिए, ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं है।
बेड पर ही इसका हाँ मल्चिंग मल्चिंग पर ही हाँ हाँ आस पास नमी रहना चाहिए। हाँ ज़्यादा पानी की और ज़्यादा इसमें खाद की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना ना दवा की, ओनली फॉर वाटर आपको चाहिए।
हम्म, हम्म,
और बेड बनाते समय जो बेसल डोज दिया जाता है, डीएपी यूरिया का जो भी बेसल डोज दे दिए एक बार, उसके बाद आपको खाद पानी।
हम्म। कितने दिनों में फल आने लगता है इसका?
ये आपका फल आपको तीस से पैंतीस दिन में फल आने लगता है और चालीस दिन में पहला हार्वेस्टिंग हो जाता है।
फर्स्ट हार्वेस्टिंग चालीस दिनों में हो जाता है।
हाँ और इसमें सबसे बड़ा ये खासियत है कि अगर हमारा खेत अगर दो तीन महीने के लिए खाली है तो उसके लिए सबसे अच्छा उपाय है कि जुकनी का खेती किया जाए, क्योंकि ये ये तीस से पैंतीस दिन में आपको फल देने लगेगा और पचास से साठ दिन में इसका फसल मतलब पूरा हार्वेस्टिंग होकर ख़त्म हो जाती है।
हम्म। हम्म।
यानी कि दो महीने की ये फसल है और दो महीने में अच्छा उत्पादन देती है।
कितना दे देता है आपका, कितना आपने कितना पौधा लगाया था?
एक पौधा में आपको मैक्सिमम फल एक आपको दस से बारह के जी देगा।
दे देगा। क्या बाजार भाव है?
बाज़ार भाव आपको तीस, बीस से तीस रुपये पर के जी मिल जाता है।
आसानी से मिल जाता है, बिक जाता है, कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं होती।
हाँ, आसानी से मिल, मिल कोई भी दिक्कत नहीं है।
क्या क्या सब्जी में क्या क्या सब्जी बनता है कि और क्या क्या बनता है?
हाँ, सब्ज़ी भी बनता है इसका और जो है कि जो हम लोग देहाती भाषा में कतरा बोलते हैं वो भी बना सकते हैं और हाँ, भजिया और यानी कि इसको दो तीन रूपों में यूज़ कर सकते हैं हम।
हम्म। हम्म। भजिया। हम्म। कर सकते हैं।
हाँ।
अच्छा है। तो जी देखिए सुजान भाई हैं और सुजान भाई ने अ, अभी हमारे जो कई हमने वीडियो बनाया उसमें से ये सब्जी छूट चुकी थी, तो ये जुकनी के बारे में भी इन्होंने बताया, इसके फ़ायदे भी हैं। आप पढ़ेंगे नेट पे, इंटरनेट के माध्यम से पढ़ेंगे गूगल वूगल पे, तो आपको जानकारियाँ बहुत बेहतर मिलेंगी। लेकिन हम भी बता रहे हैं और जिस तरह से इन्होंने बताया कि कब इसकी खेती किया जाता है, कितना उत्पादन हो सकता है, सब कुछ इन्होंने बताने का प्रयास किया। और उम्मीद करते हैं कि अब आप भी अगर सब्जी में कुछ नए सब्जियों का प्रयोग करना चाहते हैं, नए चीज़ों का प्रयोग करना चाहते हैं सब्जी में, तो आप ये जुकनी का खेती भी कर सकते हैं और ये भी एक कमाई का बेहतर विकल्प आपके लिए बन सकता है। तो आप भी सब्जी का अगर खेती कर रहे हैं तो उसमें जुकनी की सब्जी के लिए भी कुछ स्थान दीजिए और इसका भी खेती करिए और कुछ अच्छी खासी कमाई करिए। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। खेती और कृषि के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए किसान तक। नमस्कार।